जैसे ही CUET 2023 का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया, उसके बाद में स्टूडेंट्स ने अपना एप्लीकेशन फॉर्म को भरना स्टार्ट किया। स्टूडेंट्स ने अपने एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हैं तो आगे जाके उनसे अब जब अपलोड सेक्शन होता है तो उसके अंदर अपने फोटो, सिग्नेचर और वहां पे Caste Certificate मांगा जा रहा है। अगर जनरल स्टूडेंट से तो उससे कोई Caste Certificate वहां पे नहीं मांगा जा रहा है, लेकिन जो EWS से बिलोंग करते हैं, ओबीसी से बिलोंग करते हैं, एससी एसटी से बिलोंग करते हैं, तो वहां पे उनसे सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है। तो वो जो सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है, स्टूडेंट बहुत ज्यादा परेशान है, रेगुलरली कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कर रहे हैं कि सर हमारे पास सर्टिफिकेट नहीं है अभी, तो हम लोग कैसे अपना फॉर्म को फिल करें, कोई अल्टरनेटिव बताइए, क्योंकि EWS का सर्टिफिकेट बनवाने जाएंगे या ओबीसी का सर्टिफिकेट बनवाने जाएंगे तो टाइम लगेगा और हमारे पास जो डेडलाइन है वो 12 मार्च है। 12 मार्च तक हम लोगों को अपना फॉर्म है उसको फिल कर देना है। तो उसी का सोल्यूशन मैं आप लोगों के लिए लेके आ गया हूं, जिससे आप लोग अपना फॉर्म है उसको ईजिली सबमिट कर पाओगे। लेकिन उसके अंदर एक कंडीशन है कि जब आप लोगों को सीट अलॉटमेंट हो जाएगा, जिस भी यूनिवर्सिटी को आप लोगों ने टारगेट किया है उसकी सीट्स आपको मिल गई है, तो उस टाइम पे आप लोगों को वो जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट है जो आपका बना है 1 अप्रैल 2022 के बाद, अभी तो आप लोगों ने इसको भर दिया, लेकिन आप लोगों को बनवाना तो पड़ेगा, उसको आप लोगों को ओरिजिनल को वहां पे दिखाना पड़ेगा। ठीक है बेटा, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो चलिए बता देता हूं मैं क्या चीज आप लोगों के लिए इसके अंदर है। आप लोग जब भी फॉर्म फिल करते हो तो उस टाइम पे आप लोगों का एक इंफॉर्मेशन बुलेटिन होता है, उसको आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। और जैसे ही इंफॉर्मेशन बुलेटिन को डाउनलोड कर लोगे तो इसके अंदर आप लोगों का होता है एक चैप्टर नंबर 14, इसको ध्यान से देख लीजिए। यहीं पे जितने भी आप लोगों के सर्टिफिकेट्स हैं उनके बारे में बताया गया है। अब आप लोगों का जो सर्टिफिकेट है मेनली सेंट्रल लेवल का आपका होना चाहिए, स्टेट लेवल का है तो आप लोगों को सेंट्रल लेवल के लिए अप्लाई कर देना है, जिससे आप लोग अपना सेंट्रल लेवल का जो सर्टिफिकेट है उसको गेन कर पाए। अब जिनके पास नहीं है तो उनके लिए यहां पे दिया गया है डिक्लेरेशन। डिक्लेरेशन ये फॉर्म है, इसको आप लोगों को फिल कर देना है। डिक्लेरेशन फॉर्म को फिल करके आप लोगों को अपलोड कर देना है। लेकिन यहां पे कुछ क्राइटेरियाज रखे गए हैं, उनको आप लोगों को ढंग से पढ़ लेना। यहां पे देखो इन्होंने बोला है कि आप लोगों को अपना नेम डालना है, अपना एड्रेस डालना है, अपना जो CUET 2023 का रजिस्ट्रेशन आप लोगों ने जो किया है, रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको मिला है वो आप लोगों को यहाँ पे भर देना है। मोबाइल नंबर को आपको फिल करना है, ईमेल एड्रेस को फिल करना है और साथ ही अपनी एक पासपोर्ट साइज फोटो यहां पे लगा देनी है। ये किसके लिए है? जो जनरल EWS कैंडिडेट्स है उनके लिए। देखो यहां पे लिखा भी गया ऊपर, तो गलती से कुछ और मत कर देना, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यहां पे क्लियर कट बोल दिया है कि भाई हमारे पास जो सर्टिफिकेट है according to government of India, वो आपका सर्टिफिकेट 1 अप्रैल 2022 या उसके बाद का होना चाहिए ews certificate. अब बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं कि सर हमारे पास अभी सर्टिफिकेट तो है नहीं है, तो उनके लिए भी देखो यहां लिखा गया है since I have not been able to collect the said certification on the time, I may kindly be allowed to write CUET UG 2023 provisionally. यानी कि सर मेरे पास अभी वो सर्टिफिकेट नहीं है, तो प्लीज मुझे प्रोविजनली अपना जो ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म है इसको फिल करने की आज्ञा दीजिए, ठीक है। I hereby declare that I will upload a fresh certificate issued on और after 1 April 2022 at the time of reporting after seat allocation. यहां पे क्लियर कट बोल दिया है कि यार आप लोगों का जो सर्टिफिकेट है हमारा फर्स्ट अप्रैल 2022 के बाद का बना हुआ हो या उस डेट का बना हुआ हो, जब हमारे को सीट अलॉटमेंट मिल जाएगा उस टाइम पे हम लोग उसको दिखा देंगे, उसको वहां पे दे देंगे, उसको अपलोड कर देंगे फ्रेश। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है, ठीक है बेटा। तो यहाँ पे अपने मम्मी पापा का साइन करवा लेना है, एक का किसी का भी आप लोग करवा लीजिएगा, अपना साइन कर दीजिएगा और यहाँ पे डेट्स आप लोगों को डाल देना है कि कब आप लोगों का इसको साइन किया गया है, ठीक है बेटा। तो इससे क्या होगा कि आप लोग इसको अपलोड करके अपना जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है उसको कंप्लीट कर पाएंगे। इसी तरीके से जो ओबीसी के स्टूडेंट्स हैं तो उनके लिए भी यहाँ पे दिया गया है, तो उसको भी वो लोग ढंग से देख लें। देखो ये लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, declaration by the candidate in lieu of the OBC NCL certificate. आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आप लोगों को ये फिल करना है, सेम एज इट इज है पूरा का पूरा, सिर्फ यहाँ पे ओबीसी लिखा हुआ है। तो ये डिक्लेरेशन फॉर्म आप लोग फिल करिए, प्रिंट आउट निकालिए, फिल करिए, फिल करने के बाद इसको अपलोड कर दीजिए, तो आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा, आप लोगों का एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बट आप लोगों को ध्यान रखना है, जब भी आप लोगों का सीट अलॉटमेंट मिलेगा आप लोगों को, तो उस टाइम पे आप लोगों को अपना फ्रेश जो 1 अप्रैल 2022 का बना हुआ हो या उसके बाद का बना हुआ उसको अपलोड कर देना है, ये याद रखिएगा, नहीं तो आप लोगों का जो एडमिशन है उसको कैंसिल कर दिया जाएगा। ये इन्होंने क्लियर कट यहाँ पे बोल दिया गया है। देखिए लिखा हुआ है ना, देखो क्या लिखा हुआ है, I understood that inability of upload the same by the given date and time will lead to the withdrawal of the OBC NCL benefits. I also understood that if qualified my category will be adjusted accordingly in the CRL, यानी कि कॉमन जो रैंक लिस्ट बनती है उसके अकॉर्डिंग आप लोगों की लिस्ट है उसको लिया जाएगा। फिर आप लोगों को ओबीसी के जो बेनिफिट्स हैं वो आप लोगों को नहीं दिए जाएंगे और आप लोगों को जनरल की तरह फिर आप लोगों को ट्रीट किया जाएगा। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है बेटा। तो इसको अपलोड करके आप लोग अपना जो फॉर्म है उसको सबमिट कर सकते हो। अब इंपॉर्टेंट चीज है कि सर हम लोग अपना सर्टिफिकेट है वो कहां कहां बनवा सकते हैं, तो देखिए उसके लिए भी यहाँ पे क्लियर कट बता दिया गया है कि आप लोग किस किस से बनवा सकते हो ये सर्टिफिकेट को। तो देखिए सर्टिफिकेट कहां से बनता है ये वाला, तो इसके बनवाने के लिए देखिए ये रही जो अथॉरिटीज हैं, कौन कौन अथॉरिटीज हैं। देखिए जितने भी आप लोगों के मजिस्ट्रेट होते हैं, चाहे एडिशनल मजिस्ट्रेट हो, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट हो, तो उनसे आप लोग बनवा सकते हो। अपना जो तहसीलदार है उससे आप लोग बनवा सकते हो ये, तो ये आप लोगों को याद रखना है। साथ ही आप लोग जो आपका सब डिविजनल ऑफिसर है एरिया का, उससे आप लोग बनवा सकते हो, जहां पे आप लोग रह रहे हो वहां से तहसीलदार से बनवा सकते हो। और इसके अलावा मजिस्ट्रेट से आप लोगों का हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मजिस्ट्रेट में भी कौन से कौन का होता है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हुआ, एडिशनल मजिस्ट्रेट हुआ, कलेक्टर, डेप्यूटी कमिश्नर हुआ, एडिशनल डेप्यूटी कमिश्नर हुआ, उसी के साथ ही डेप्यूटी कलेक्टर हुआ, फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट हुआ, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट हुआ, तालुका मजिस्ट्रेट हुआ। तो ये जितने भी पोस्ट हैं जो आप लोगों की ग्रेड ए के अंदर आती है, उन पोस्ट से आप लोग अपना जो सर्टिफिकेट है उसको बनवा सकते हो। और बनवाने के बाद में अपने पास रख लीजिएगा, क्योंकि एडमिशन के टाइम पे जब आप लोगों को सीट अलॉटमेंट हो जाएगा उस टाइम पे इसको आप लोगों को अपलोड करना पड़ेगा। और याद रखिएगा स्टेट के साथ आप लोगों को सेंट्रल बनवाना है, क्योंकि सेंट्रल आप लोगों को यहाँ पे रिक्वायर्ड होगा।
तो आई होप कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन आप लोगों को मिल गया होगा। मैं गजेंद्र शर्मा आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं मेरे साथ जुड़ने के लिए अड्डा 24/7 CUET चैनल पर, और कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके बताइए कि क्या आप लोगों की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन आप लोगों को मिला या नहीं मिला। जल्दी से कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे साथ जुड़ने के लिए अड्डा 24/7 CUET चैनल पर। यहां हम लोग ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों के लिए रेगुलरली लेके आते रहते हैं। Thank you so much and bye bye to all.